असलाम अलेकुम आज मैं बनाने जा रही हूँ वाइट शाही कॉर्मा उसके लिए मैं यहाँ पे आदा कीलो बोनलेस चिकन यूज कर रही हूँ एक बड़े साइस की प्यास एक प्याली बदाम फाफ टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर काली मिड्च हाफ टीस्पून वाइट पेपर पाउडर स्फेद मिड्च एक प्याली फ्रेश मिल्क क्रीम हाफ टीस्पून गरम साला एक प्याली दही हाफ कप कुकिंग ओल रैड चिली सीट्स सुरक मिर्च सबसे पहले परतिली में कुकिंग ओल एड़ करूंगी हाफ कप इसके नीचे मैंने फ्लेम ओन कट दिया है वीडियम फ्लेम कुकिंग ओल गरम हो गए हममें इसके प्याज एड करोंगी और अब में स्प्राइट करोंगी असा यह स्प्राइट करोंगी इसे हमने जादा प्राइट पिसने हैं इस लिए प्राइब जादा प्राइब नहीं किया है अब मैंसे अंदर चिकन एंड कर दोगी अब मैंसे इसे बहुन लूँ ज़तकि चिकन वाइट हो ने कि अब बहुन के वाइट कर लिए है अब मैंसे इंदर स्पाइसी एड कर दोगी काली मिर्ट पेज मिर्ट गर्मसाला सुरक मिर्ट के भी और नमस और इसे अच्छे से मिक्सर लोगी अब मैंसे के अंदर देहीं आड कर लोगी अब मैंसे के अंदर देहीं आड कर दोगी अब मैंसे का टकन लगा के रख दूगी दस मिंट के लिए मैंने इस लोग प्रेम के रखा था पकने के लिए अब मैंसे के लिए हाई फ्रेम कर दूगी और इसे अच्छे से दो मिंट के लिए अच्छे से तेज आच के भून लिए अब मैंसे के इंदर त्रेश मिल्क क्रीम आच कर दूगी अब मैं इसे अच्छे से भून लूगी अब मैं इसे थोड़ा सा भूना था और दस मिंट के लिए अच्छे से अच्छे से भून लिए अब मैं इसे अच्छे से भून लिए अब मैं इसके नीचे लोग प्रेम करके अच्छे से थोड़ा सा भूना था और दस मिंट के अब मैं इसके नीचे फ्लेम बन कर दूँगी और इसके अपर मैं बदाम एट करूँगी इसके मैंने चिल के उतार लिए और इसके ड़कन लगा कर दूँगी बदाम मैंने इसके अंदर एट किये थे थोड़ी सी कसूरी सुखी मेती भी मैं इसके अंदर एट करूँगी खुशबू के लिए शाहिक और में की रेसिपी बन के त्यार है आप इसे ट्राय करें आपको बसंद आएगी और इसे अपने रेलिटिव और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें मेरी वीडियो का लाइक करें और